गाउं से लेकर शहर तक हर ख़बर पहुचेगी अब आप तक देखते रहे यूपी अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली घंटी को दबाएं यहाए काका के नाम से छित्र में अपनी पहचान बना चुके भाजपा के वरिष्ट नेता रादे स्याम सिंग इन्हें उत्तर प्रदेश की यूगी सरकार ने उत्तर प्रदेश राज्य बीज परमारी करण सास्था लखनों में उपाद्यक्षपत पर मनुनित कर राज्य मंत्री का दरजा दिया है जो ही रादे स्याम सिंग के राज्य मंत्री के दरजा मिलने की जानकारी हुई मिलने वो बधाई देने वालों का ताता लग गया देर राद तक लोग बधाई देते रहे अब हम आपको काका यानी रादेश्याम सिंग के जिंदगी के उस सफर को भी दिखाने जा रहे हैं जिसके बदोलत आज उन्हें राज मंतरी का दर्जा मिला है महराज गंजी लेके राजपूर गाउं के निवासी राधिश्याम सिंखा पूरे इलाके में काका के रूप में एक पाचाम है इनकी गाजनैतिक सुरुवार गाउं से सुरू हुई गाउं के परधान बने इसके बाद समित के अध्यक्ष बने लगातार दो बार महराज गंज के वैंक डायरेक्टर भी रहे फिर केन उनियन के चेर्मेर रहे इनका कदम बढ़ता ही गया इसके बाद उत्तर प्रदेश गंणा बीज और विकास निगम के तीर बार डायरेक्टर रहे भाजपा में लगातार उतार चड़ाओ का दोर भी राया लेकिन हर समय रादेश्याम सिंग एक निष्ठावान कारिकर्टा के रुप में सक्रियों भूमिका निभाते रहे प्रधानी से सुलुकी रहे और प्रधान के बाद मैं समीति का धेक्ष हुआ फिर संकाव धेक्ष हुआ फिर लगातार दो बाद बैंक आधे जिले महराजीं से डारेक्टर होता रहा इसके बाद मैं उत्तर प्रधेश गंणा बीज एम विकास निगम जो 24 जिले को कभर करता है उसका डाइरेक्टर लगातार तीन वार रहा, इस तरह से अपने सरकार में, अपने पार्टी में भी मैं कई पदों पर रहा हूँ, जिले का उपात्यक्ष रहा हूँ, सीनेर उपात्यक्ष, काफी पदों पर चुनाव पर रहा हूँ, मौजुदा समय में चुनाव भी लड़ा इस्तितियां बदली इस समय एक कारकर्ता की रूप में काम कर रहा हूँ इन्हों ने पिपराईच विधान सभा से चुनाओ लडने की जानकारी दी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने रादेश शाम सिंग को उत्तर प्रदेश राजबीज प्रमारी करण सास्था लखनों का उपाध्यक्ष बना कर राजमंत्री का दर्जा दिया इसकी जानकारी निदेशक S.R. कौसर ने दी गाओं के ग्राम प्रधान से राज मंत्री तक का सफर काफी उतार चड़ाओ का रहा लेकिन इन्होंने कभी भाजपा का दामन नहीं छोड़ा राज मंत्री का दर्जा मिलने पर राधे श्याम सिंग ने मुख मंत्री योगी आदितनात का आभार प्रकट करते हुए कहा कि भाजपा ने देर से ही सही लेकिन आज जो अस्थान मुझे दिया मैं बहुत खुश हूँ हमारे क्यार को देखते हुए हमारे दल के लोगों ने जो सम्मान ने दिया है योगी आदितनात ने में उनका आभारी हूँ रादिश्याम सिंग अपने घर से आज़सुवा बरगधाई इस्तित सीव मंदिर पहुँचे और पूजा पाठ करने के बाद लखनव रवाना हो गये इससे पहले सीव मंदिर सहित जगा जगा ढोल तासा बजाकर वा फुरों की माला पाठा कर लोगों ने इनका स्वागत किया भठट से नदीम अहमद की रिपोर्ट अबरों की बाद से लगा फुरों की माला पाठा कर दो है